आज हम एन्ट लार्फिल करने वाले हैं एंड में हम colors the picture brightly and paste dry tea leaves on ants as snow in insect यहाँ पर जैसे instruction दी है उस हिसाब से ही हम यहाँ पर colors करेगे एंड में हमें black color करना है उसकी eyes में colors नहीं करना है leaves में हमें green color करना है और यहाँ पर जो हमें water दिख रहा है वो water में हमें sky blue color करना है और यहाँ पर जो आपको यहाँ पर जो दिख रहे है यहाँ पर light lights से यहाँ पर mountain small small दिख रहे है जो छोटी-छोटी सी घास होती है हरी-हरी सी वो बन गई है तो यहाँ पर हम वो यहाँ पर dark green light green fill करने वाले हैं ये फिल करने के पाद हमारा जो पिक्चर है वो ऐसे ही same to same ऐसे ही दिखेगा तो आप ये drawing अच्छे से कर लोगे और फिर ये drawing हो जाए after तो उसके उपर आपको जो dry tea leaves है जो dry बाली हमारे घर पर रहती है वो dry tea leaves यहाँ पर आपको fevical या gum से stick कर देनी है और फिर ये जो cotton रहेगा तो cotton से ऐसे आपको कर देना है और थोड़ी दिन उसको dry करने के लिए रग देना है तो जैसे यहाँ पर दिखाए गया है वैसे ही same to same हमारा वर्क हो जाएगा ओूके प्रोड़ से तो लाएगा प्रोड़ी आपको यहाँ प्रॉच को यहाँ नहीं नहीं दूसे तो लिए हो इस हैभाई वर्क हमाहँ देना है